अध्यक्ष महदे, हम इस नई सरकार के विरोध में खड़े हैं और सबसे पहले हम माने मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहते हैं कि लगतार नौ बार उनोंने शपत लेकर के इतिहास रचने का काम दे हैं और नौ बार तो लिया ही महदे लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया ऐसा अध्वुन नजारा हम लोगों नहीं देखा हमाने दोनों सब्राच चौधरी जी डिप्टी सीम बने बड़ी खुशी है कि ये डिप्टी सीम बने इनका ब्यान हमने देखा कि भाजपा जो है इनकी माँ भाजपा पाटी जो है माँ लेकिन हम तो कहना चाहते हैं आडड़ी न आपकी माँ हुई औरिजिनल तो आप तो पहले हमारे दल में ही थे अच्छ चलिए ठीक चलिए कोई बात ने आप अश्विकार कीजे लेकि जनता तो इस बात तो जानती है हमें खुशी है कि साथ बे दो डीप्टी सीम बने में के विजह सिहाथ जी बिडिप्टी सीम बने स्पीकर पत्पी भी रह लिए नेता विरोदी दल भी रह लिए और diabetes सीम भी रह लिए विन्होंने भी तिहास रच दिया एक क्टम में तीन तीन पधीन नə भी पारिया तो यह आप सोचे थे कि नहीं में जबाबू और आपके दिमाग में आया था कि आप एक टर्म में एक टर्म में स्पीकर भी डिप्टी सीम भी और नेता विरोधी दल भी आप बन गए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बधाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे लिए आदर नियत्थे हैं और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आये हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्युत में काम करने का मौका मिला और हम लोगों ने काम किया मिल करके इसमें कोई दोर है नहीं आगे सारी बात को भी हम अपने आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे अब कई बार मान्य मुक्वंति जी जो है इस बात को बोलते वहे हैं कि तुम मेरा बेटा जैसा हो कई बार बोलते हैं और हम भी अपना मानते हैं अपने गाजियन मानते हैं और आप लोग भगवान राम की चट्चा करते हैं हम आप सब के मन में तो राम हैं लेकिन एक बार समझना पड़ेगा हम तो नित्रीज जी को एक दश्रत जो पिता है उनके रूप में ऐसा गार्जिन मानते है कि भाई कई बार कई बार जो है इन्हों ने कई बार आप लोगों के सामने भी बूला आप तो यही करेगा यही आगे बढ़ेगा तो चलिए नौजवाने लोग आगे बढ़ेगा आगे काम करेगा लेकिन कई बार मजबूरिया रही होगी इनकी जैसे दश्रत की मजबूरी थी राजा दश्रत की कि राम को जो है बनवास जो है भेज़ दिया गया लेकिन उस बात को हम मानते हैं कि हम बनवास नहीं आए हैं बलकि हमको इन्हों ने भेजा है जनता के बीच उनके सुख और दुख के भागिदार बनने को पहले बार यह अपने से दूर किये वो भी क्या मजबूरिया रही हमको नहीं पता ना आपको पता किसी को नहीं पता क्या मजबूरिया रही लेकिन इन्होंने जब पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकल के आया क्या बात निकल के आया कि आप जो है explain कर दीजे आपके उपर जो है मुकदमा है केस है जब दुबारा जब इनोंने अपनाने का काम किया तो इनों ने कहा कि इसा बीजेपी वाला सब पसाने का काम करता है ED and CVI लगा देने का काम करता है देखे हम तो आपको इसद देते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिन यह बात समझना पड़ेगा और डिहार की जंता यह जानना चाहती है कि आखिर ऐसा क्या कारण है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं यह तो सब लोग जानना चाहता है सब लोग की इच्छा आखिर क्या ऐसा हो गया कि आपको ये निटने लेना पड़ा 2020 का हम लोग चुनाओ जीद करके आए मात्र बैमानी के बाद 12,000 का डिफरेंस थापुरे महांगर्बंदर और NDA में आप क्यों छोड के आए आपने यही बोला था ना कि हम इंडिये इसी लिए छोड रहे हैं क्योंकि हमारे पार्टी को तोरा जा रहा है हमारे विधायकों को प्रलोभन दिया जा रहा है और आपने यह कहा था मर जाएंगे मिठ जाएंगे तो आप कहते ही रहते हैं हमेशा लगतारी कहते रहते हैं उस पे उस पे हम नहीं जाएंगे लेकिन आपने तो यह कहा था कि भाई हम लोगों का एक ही लक्ष है ना परधान मंत्री बनना है ना किसी को मुख्ध मंत्री बनना है देश भर के विपक्षो को गोल बन्द करके जो ताना शाह है उसको दुबारा नहीं आने देना है इसलिए आप आए थे और आप जब गवर्णर हाउस गये मुख्ध मुख्ध मंत्री जी जब आप बहार आए तो आपने बोला कि आपका मन नहीं लग रहा था आपने ये बोला कि मन नहीं लग रहा था मन नहीं लग रहा था तो हम लोग नाचने गाने के लिए थोड़ी है आपका मन लगाने के लिए हम तो आपका साथ ना देने के लिए थे कि जो काम आप बोलते थे संभावे उसको हम लोग ने मुंकिम करके दिखाने का काम किया आपने दो हजार बीस के चुनाओं में क्या कहा था जूट मत बोलिएगा देखिए हम आप लोग से उमर में छोटे अपने बाप के पास से लाएगा जेल से पैसा लाएगा नौकली बाटेगा और संभावे और हमने उस समय चुनाओं के दोरान रोजगार पर विशेश तूट पर हमने बोला था हमने साइटिफिक अधिन किया रिक्पदे हैं इतनी इतनी है उसको हम लोग जो है भरने का काम करेंगे हमको तुक इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्ष में आगे हमको तो खुशी है कि उन सत्रा महिनों में जो देश में किसी सरकार ने नहीं किया उसको हमारी मागण बंदन सरकार ने चाहने काम करेंगे आप बताईए आपको याद होगा जब आप बीजे पी को धोका देना चाह रहे थे हम तो नहीं आना-पके साथ आना-चाहते थे इस बात हम आपको गहे भी थे कि हम तो नहीं आना-चाहते हैं मुख़मत्री जी लेकिं देश-भर के सभी नेताओं का दबाव है कि भै एक बार 2024 के चुनाव में हम लोग एक जुठ हो जाएं और एक जुठ हो करके मोढी जी को हराने का काम करें तब हमने क्या कहा था मुक्षमात्री जी याद है विजेजी है आप भी सामने है हम कहते है मुक्षमात्री जी हम सरकार में नहीं आएंगे हम बाहर रह करके आपको सब्धत देंगे और आपके सरकार को कोई खत्रा नहीं होगा आप चलाइए सरकार निफिकर हो करके चलाइए कि हम लोगों का भी लक्ष है कि भाजपा को देश से भगाने का काम करें उस संप्रदाइक सक्तियों को जो विचार भारा है जो समाज बेजयर बोने का काम करती है उसको अम लोग भगाने का काम करें इसलिये लिए हम लोग एक साथ आए थे और तो कोई कारण नहीं था अब हम को बताना हम नहीं चाहते है कि दशरत तो नहीं चाहते थे आप हमको बेटा कहे हैं, हम चाहते हैं कि आप लंबी उमर रहिए और जो शिल्शिला आपने चलाया था उसको जरूर आगे चलाये, उसमें हमारा समथ्थर रहेगा रोजगार बाटिये, नौकली बाटिये जो घंदी मैदान से आपने ऐलान किया था, लेकिन के कई को भी हुआ है आपके लिए नौकली बाटिये, पहँदे पहनते हैं, उसम्राज चोद्री ची पहनते हैं, फालतू है कर आप पहनते हैं, उतार दे का बात कर देगे, इस आपको फिल्म का सुटिंग चल रहा है मोदे, अब बांद लिए पहँदी चलो आँ मैदान में, आप खोलि चलो यार नवी जिसीनिये ना पत निर्मान मिल जाए बहुत कृपा होगी हां आप आगे करम किजए या बठी ना बढ़रो सदास बढ़んで बढ़ जाङ MOD- के बढ़ जाए आप crunch नियां- हमे विश्वास है कि हमारे एक और चाचा विजिंदर जी बैठे है यहाँ, हमको जरूर लगता कि इन्होंने जरूर शला दियोगी सब्राट चौदरी जी को पगड़ी उतार लो. दिये की नहीं दिये. आप तो हमको शला देते थे, हमको पता है, आप निके मन में भी पी रहा है, दर्द है, लेकिन आप एकदम अपने निर्टा के साथ जो निर्टने है उसी में लेते हैं, लेकिन निर्टा तो निर्टने लेते हैं, साथ देना चाहिए, लेकिन कभी कोई सला और एक स्टैंड भी लेना चाहिए कि कोई गलत निर्टने ना हो. इससे नेता का ही नुक्सान होता, इससे नेता का ही नुक्सान होगा, तो इस बात की तो हमको चिंता रहेगी, अभी समराच चौधरी जी क्या-क्या बोलते थे उस पर हम नहीं जाना चाहेंगे, लेकिन समराच चौधरी जी के पिता भी हमारे दल में रहे हैं, और उनका शब् पूरा भिहार, बच्चा बच्चा से पूछ लिजे, कि किया होने जाएगा, नितीजी पे भड़ोसा है कि नहीं है, वो क्या-क्या शब्द का प्रयोग करेगी जो लेना नहीं चाहते हैं। और मोदी जी का गैरंटी तो बहुत मजबूत वाला गैरंटी है, ए मोदी जी के गैरंटी वालो, क्या मोदी जी गैरंटी लेंगे, फिट से पल्टेंगे कि नहीं पल्टेंगे जरा बता के दिखा दो, बताएए, मोदी जी के गैरंटी वालो, बताओ, बताएए, पल्टेंग सब्राट चौद्री जी विजे शिरा जी जब जहां चेर पे थे व्याकूल मत हो ये खूब जोरी है आप लोगों का कमाल का लगे रहिए लेकिन आप लोग तो क्या-क्या बोलते थे अब उस पे तो हमको बठाने का ज़रोत नहीं है सब लोग जानते हैं कि बतवा क्या दुवारा तिवारा जो है रटा जाया जाया इसका कोई मतलब नहीं लेकिन एक बात समझ लीजिए कि नितीश कुभार जी आदर्दीय है कम से कम एक बार बता तो देते हैं कि हम नहीं रहना जाते हैं जार इस भार तो आपने कुछ कहा भी नहीं है और यह मोख्य मंतरी हैं सबसे बड़ा दल हमारा है कि हम भी झाल चाहिए क कुछ कहते के आप बताईय का कि लोग बात चीत करते थे हर चीज करते थे लेकिन अब चलिये ठीक है अच्छे पल को तो हम जिदीगी वहर के सुजोकु रखेंगे, उसमें हमेरे मन में कोई खोट रएगे, और हम लोग एकदम मजबूती के साथ खुटा गाड के खड़े हैं, कि आपने जो संकल्प, मौदे, बुख्यमत्य जी, आज तो आप से हम कही सकते हैं, आप तो बुलाएं नहीं, खुदी चल गए गए गवर तो उसका भी विवस्था कर देता हैं, अगर हमारे सरकार से हमारे मंत्रियों से तिकत है, तो फिट से बाहर से समथथद दे देते और कोई माई का लाल हिला देता हुग सरकार को, इस मन में संका मत पालिएगा, जब हमने आपसे कमिटमेंट कर दिया था, तो मन में कभी भी आपके मन में भी हम बोलते थे कोई कन्फूजन होगा तो बुला करके बात कर लीजे, तूल कर लीजे, क्यूं? क्यूंकि हम आपको अपना परिवार समझते हैं, हम लोग समाजवादी परिवार के हैं मुख्मात्री जी और इसको ध्यान में रखना चाहिए, विजेंदर जी, सब लोग को बात रखना चाहिए, और हम कहना चाहते हैं, जो आप जंदा ले करके चले थे, कि मोदी जी को देश में रोकना है, आपका भतीजा जंदा उठा करके मोदी जी को पिहार में रोकना चाहिए, ये कोई, ये कोई पहली बार नहीं है, ये कोई पहली बार नहीं है, मुक्षमंत्री जी जो आप लोगों के साथ हम लग रहे हैं अके ले हमारे साथ स्काउंग्रेस है माले है बहागडबंदर हम लोगों ने बनाया था 2020 में और 2020 में तो क्या रिजल्ट हुआ था उसी के न पीराज मुक्षमंत्री जी कहा कि तीसरी नबर का पार्टी हो गए और चर्चा तो बजार में इभी चल रहा है आप मुक्षमंत्री जी एक और पूरी बिहार की जन्ता मीडिया के साथ ही है अरे कबजा छुड़वाने चले थे अब तो खुदी कबजा इन पे हो गया अब देख लीजे लेकिं जितने मीडिया के लोग हैं अरे कबजा ना हो गया है आप लोगों पर कुछ लिखने देगा कुछ बोलने देगा तो अब तो कबजा अप ही पे हो गया है खैर जो भी अमिछा जी कहते ने हमारा तो दर्वाजा बद्द है खैर उनका क्या उनके बात में दम है हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं और हम लोगों ने 17 महीने काम करकर दिखाने का काम किया है नौकरिया तो निकली नहीं है और कई बार मुख्यमंत्री जी जब हम आप से मिलने गए थे जब सरकार बनाना था हम लोगों को तो मेरा सबसे पहला कंडिशन भुजंदर जी आपको याद होगा हम बोले थे कि हम अगर आपके साथ आएंगे तो भाजपा के रोकने के लिए तो आएंगे लेकिन साथ में आप हमको विश्वास दिलाएए कि हमने जो जनता से हमने कमिटमेंट करने का काम किया कि दस लाख सरकारी नौक निदेगे आप वो करवाईएगा अपने निटित में मुझमंत्री जी बोले हो जाएगा हो जाएगा अग दूसरा दिन अपने अधिकारी को भेज देते हैं जब हम लोग ओत्रे लिए अपने ऐस सिधार जी होंगे बीचिह करें है कि मुझमें निट मेंटारी घ्राटी तो सिधार जी को भेजा गया बहुत पाविल अधिकारी करौ बहुत समान है हमारा तो लिए पाइगे आपने लिए थाहे होंगे हमारे पास बोलते है नहीं कि हम 10 कप कर देते, लेकिन अपमुक्ष मंत्री बने फिर भी हमारे पर जिम्यदारी थी, फिर हमें अपमुक्ष मंत्री को जो है कहा तो उसके बाद फोन आता है और कहा जाता कि सिधार जी जा रहे हैं, फाइनस अपमुक्ष मंत्री जी के भी प्रधान सचिव है, वो आपको एक्स्प्लेइन कर देगा, सिधार जी आते हैं, फाइल दिखाते हैं, कैसे होगा सर, कुछ नहीं है पैशा, कैसे होगा, हमने बोल दिया किसी भी हालत में ये काम हम लोगों को कर करना है, आप असंभाव बोलते थे, आप मेरे पिता जी को बाप का पईशा लाकर के दिलाएगा, लेकिन इस सतरा महिने में कहां से एक विभाग में, एक दिन में, सतर दिनों के अंदर, दो लाग से भी जादा सरकारी नौकरी कैसे मिला, एक्छा शक्ती होनी चाहिए, विल मुख मंत्री जी, जो थकेवे मुख मंति थे, उनको हमने दोराने का काम कियो, तो हम लोग सही बात बोलते थे, बोलें कि जाती जादारीत गंna के बारे में यही न हाँ से, हम यही न बेटे थे, यही से न हमने परस्ता अच्मा के तह आएए हमारे परता भी न हमारे पिता क्या भाजपावाले लोग बोलता था उस समय, हाँ? Solitary General, कौन है वहाँ? बड़ा महादिवक्ता, क्या ना हुए उनका? सुप्रीम कोट में करा दिया था, लोकने के लिए? तुशार महता को खड़ा कर दिया था जो हम लोग जाती है धारित गरना करा रहते? तो आप तो जानवे न करते हैं, सब बात जानते हैं, फिर भी वहाँ चलेगे, अब बताईए, करपूरी जी को मिला हमको तो बहुत खुशी की बात है, करपूरी जी को मिला, आप करपूरी जी के साथ, हमारे पिता के साथ, आप काम कर चुके हैं, आप उस वकत थे, हम भले मे वो यह हम बहुत छोटे होंगे, लेकिन आप तो जवान थे, आपको तो ही पता था कि करपुरी जी जब आडख्षन बढ़ाये थे उनकी सरकार थी, तो जनसंग जो था उस सरकार में था, जब करपुरी जी जब आडख्षन बढ़ा दिये, तो यही जनसंग वाला ही ने मुख्यमंत्री जी और वही जन्चंग वाले भात्मा वाले कहते थे क्या बोलते थे हरक्षन कहां से आई कहां से आई कहां से आई करपुरी जी हम नहीं बोलेंगे नहीं बोलेंगे, नहीं बोलेंगे, ये बोलते आप हैं, और आप कहां चलेगे मुख्यमंत्री जी, बताइए हम अगर गलत बोल रहें तो इस बात को बताइए, विजेंदर जी, विजे जी, आप लोग सब लोग उसमें रहें, भाई, सब लोगों ने नेतित्वे काम किया है, हाला कि पता ने उसमें, विजे जी शाथ कॉंग्रेश में थे, लेकिन मन से ये समाजवादी भी रहे हैं, तो इतना सब लोग का सयोग रहा कर पुरी जी को भाईत रतन मिला, तो इन लोग तो भाईत रतन डील बना लिए, डील करने के लिए, हमको भोट मिलेगा, डील कर ल समान नहीं करते हैं, आप लोग डीलिंग करते हैं, बादपा के लोग समान नहीं करते हैं, डीलिंग करते हैं, केवल वोट बाईत की राजीती के लिए करते हैं, और हम लोग ने कितना अरक्षिन बढ़ा दिया, 75%? लालू जी का जब सरकार था, तो उस समें सा 12 या 14 उसके बाद आप आप आए तो वोड बढ़ गया, हम लोग आए तो 75% तो हम लोग लेहीं गें लेकिन 24 के आशपास अती पिछ्रों का आरक्षन जो है वो मिला, तो हम लोग तो इस सब काम करते रहें, और हम लोग विचाट धारस को मानने वाले लोग हैं, हम लोग सिधान्त उपादक्ष मौदे, हमको किसी बात का डर नहीं, फिकर नहीं, हमारे पिता लालु जी है और उनका खून मेरे अंदर हम लालु जी का बेटा है, इन सब शीजों से घबराते और डरते नहीं हैं, संघर्श करते हैं और लडते हैं, तो हम लोग लड़ाई जो है लड़ने का क करेंगे और आप मुठ मंत्री जी कह रहते हैं कि उधर चला गया, जब श्तिफा देकर क्या थे गवर्नर हाउस से, तो यह बात भोले कि मन नहीं लग रहा था, दूसरा बात यह बोले कि क्रेडिट ले रहा था, मेरा डिपार्टमेंट विभाग, राजेदी का, हमारे मंत्र हम लोगों नहीं नौकरी दिया 17 महीने में पहले तो नहीं मिलता था, तो क्रेडिट क्यों ना ले, अब आप लोग सरकार बना लिए, एक मेने ले शुनिये ना भाईया, सुन तो लो, सुनना ही नहीं चाहते, आप ही के हित्पे बोलना चाह रहें, तो आप बोले क्रेडिट का समराजी, विजे सिनाजी, हम आप लोगों पहले सचेत कर दे रहें, सचेत इस बात का करें कि महागड़बंदान की सरकार तो हम लोग नहीं रहते तो फिर से मुख मंतरी नहीं बनते, लेकिन एक बात समझेए, अगर आप लोग अभी सरकार में हैं, जो काम होगा, उसका क्रेडिट नहीं लीजेगा, तो मुख मंतरी जी, हम लोग 17 महने जब थे, सरकार में, तो उसका क्रेडिट क्यों ना ले, आप लोग बताएं क्यों ना ले, अब आप लोग सरकार में आए भाजपा के लोग, अन्निती जी बोलेंगे कि नहीं, क्रेडिट नहीं लेना क्रेड संति संति हम लोग पिछला जब सत्र चल रहा था उपाधेक्ष मोजे जब पिछला सत्र चल रहा था तो मांजी जी मांजी जी अपनी बात को रख रहे थे अपनी बात को रख रहे थे तो मुख्य मंत्री जी मुख्य मंत्री जी जो है गुस्सा में आएं गुस्सा में तो आएं तो आएं लेकिन उसके बाद मांजी जी का रियाक्शन बाहर हुआ था मुख्य मंत्री जी अब बाहर जाके बोले थे कि आपको जो है कोई गलत शलत दव भूधा खिला देता है, बोले थे हम नहीं मुझत घड़ेता है। अभ उनकी मानजी श्थिती ठीक नहीं है उनको जो हुध है इुलाज कराना चाहिए है। अब हम को, अब हम पूरा मानजी जी पर भरोसा है कि अभी अच्छा दवाई कराएगी है। मान जी जी, ख्याल जरूर करियेगा, आप बड़े हैं, आपका सब जवाब में ने यहाँ हैं, कोई ने, जरूर दीजे ना, कोई दिकत ने हमको, तो आप दवाई अच्छे से खिलाए पिलाए और थोड़ा बंगले में कमरा ले लेते, जाके ले लिजे, अगर जाई सच में अगर चिंता है, तो आप कमरा ले लिजे, वना आज अगर आप भोलिए तो आपना वचर वापस ले लिजेगा, जो मुक्मलते जी के बाहर बहर बोले, नहीं नहीं आप भोलिए गाना आपका बाड़ी आएगा, अने, आपको मुका मिलेगा, मानिया सदस बाड़ जाई है, आपको अपनी बात रखने का मुका मिलेगा, बचज़े, आपको मुका मिलेगा, आप बोलिएगा, अच्छा से बोलिएगा, बच़िए, आरे, कौनो नया बात बोलिए, नहीं हट गे तो हमने उनको बोल दिया, तो उस साथ आगे तो हमने तारीफ कर दिया, वो उधर चले तो कौन नहीं कर दिया, दो सब तो करी रहा है हुな हुआ ही कुछ नहीं कर रहा हैु हुआ हुआ है लipped लिट, रहा हैävाँ नहीं करका है पर बेस्ट कावरा कौने करें नहीं है झाल मारे जखना है कुछ नाीוש बात कर दो नहीं है अम तो छोड़ ए ह किखंस में तो इसमें नहीं कहते हैं, तो छमा कर देना चाहिए, जिल बढ़ाख रखिये, तो इसमें नहीं कहना है, अब हमको जो पुच्चे ना बोल रहे थे, आप कन्कूलूट किया, माने सबस्थे, अज ही तो मुखा मिला है ना, आज ही ना मुखा मिला है, इसके बाद तो हम जनता क कि बीच है, जो हमारी मालिक है जनता, सदन कैसे चलेगा है, तो हमको पता है, आने वाल आजोबी होगा, तो सदन कैसे चलेगा है, तो हमको पता है, मतलब नहीं हम तो जनता के बीच रहेगे, काम करेगे, जनता के बीच रहेगे, तो इसकी हमको कोई चिंता नहीं, तो उसलि यहां है तो बिहार के हिद के लिए बिहार के तरक्की के लिए और स्थिर्ता जब तक नहीं रहेगी कोई सरकार में जब तक कोई स्टेबिलिटी नहीं रहेगी सरकार में तब तक विकास संभाव नहीं है और हमको तो पीरा होती है जंता दल युनाइटेट के विधायकों के प लेकिन जन्ता के बीच तो वह आप विधाय के लोग नजा करके जवाब देगा? आप ही लोग ना दीजेगा. अब आपसे कोई पूछेगा कहा है बतावो नितीज जी तीन बार सपत लिये तो क्या बोली तो गरियात रहना पहले अब तू बढ़ाई करता रहो क्या बोली बगदावाब। हमने नौकरी दिया ही कहेंगे। आप बात कर रहे हों। हाँ? दूसरा, दूसरा, एक विधायक अगर मेरे को जुटला दे कि अब साच बात बोल रहे हैं। आजपा कर लोग का तो शपत गराज जबुआ उसे एक दिन पहले ही सारा टाज से पोस्टिंग हो गया। आप तो यही बोलेंगे मुक्तमती जादे अभी तो हुआ आप लोग कहले नाम दे रहे हैं। खेर हुआ बहात ना लगे। तो अफसर साही अरे हमको क्या है। हम बोलेंगे उन नहीं कि नहीं कि कर दे कर दे तो भी खुश। नहीं भी खुश। आप लोग अपना चिंता किजिए। तो एक बात सब्ञाँ है हमना नहीं हमना आप मिन लोग भोलते हैं। rete ओप्री जी ज़े पहले भी अरे सब फूटेज है। कौन-कौन बोला जैंव इतार सब का फूटेज है। सब दिखा देंगे। हां, यह तो सम्राइच्वादरी जी, सम्राइच्वादरी जी शपद से पहले डिली में इंटर्व्यू देख यह थे जर आप फिर सही देख लिजेगा, हमको बोलने की क्या जो है, सब तो अपड़े आप लोग बोलते हैं, करते हैं, तो हम इतरा कहरें, मुक्ष्वादरी जी कि कुछ भी लोग की भाजपा इतरी डरी भी थी अब हमारे गढ़दन से, महा गढ़दन से, आज मजबूरन, देख लिजे, कुछ भी लोग इवेंट मैनेजमेंट करते रहे हों, कुछ भी धर्म के राजुती करते रहे हों, लेकिन हिंदुस्तान में अगर सबसे कि अगर भाजपा को था, तो भी हार से घर था, आप से डर था, हम साथ थे, उसका डर था, हम दिल से बोल रहे हैं, और मुख्यमंत्री जी, आपको चिंता करने की जरुवत नहीं है, आप, हम जब हैल्थ मिनिस्टर थे तो तो तीन कैबिनेट से फाइल अटका पढ़ाया है है भाई, हेल्थ, पॉब्लिक हेल्थ के अडर का, जिसमें स्वास रिभा के कर्वियों का हम ने बोल दिया कि एक लाग तीस हजार लोगों का वेकेंशी का है, उन करवा दीजे, करवा दीजे, कितना बार हम कों करें, मेरे पास मेसेज है, विजे जी को मेसेज की, सब रिकॉ वजे पूछेए उन से पूछेए, और दीपक जी से पूछेए, हम आपको कई बार बीशे नर्याधर जी जी को बोलें, कर दो कम से कम, ये वळला था पॉब्लिक हाल के ये जो हम कर दिये हैं, और ये कैबिनेट ही नहीं आ रहा है, कम से उन लिखिन आप लोग अगर 12,000 वोट के अंतर से चल कपट करके जीत के 2020 में आएं, तो पांच साल कला था, पांच साल में, पांच साल में अभी तो सारे तीन साल चर गए उसमें से हम लोग सतरा महिना रह लिए, उसमें सतरा, चोड़, अचा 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 भईया, चोड़ दर्वाज़ से गर हम घुसे तो चोड़ का दर्वाज़ा किसने खोला? अज़े पताब भाई, आप लोग को तकलीफ होगा, जब पीड़ा मिलेगी, वहाँ से तो तेज़ेश्वी खड़ा होगा, समझें? और आज हमारे प्रलाज जी सबसे भुजुर्ग, सांती, सांती, देद नहीं, बिहार की जंता सुनना चाहती है, जानना चाहती है कि नौ बार शपत आप क्यू लिए, एक साल में तीन बार शपत क्यू लिए, लेकिन हम तो यही रखाली कह रहे हैं कि भाई जो प्रलाज जी है, हम आपका धन्यवाद करते हैं कितना दिन तक आपने पाटी का जंदा बुलंद करके रखा है, और आप स्वस्थ रहिए, मानने मुक्तमंत्री जी और सरकार से यही आगरा होगा, कि जो आपका बात हुआ है, उस पे वो खड़े उतर हैं, कोई आए ना आए, जब समय आएगा, तो तिजश्वी आएगा, तो कि याद किजिएगा, मेरा छोटा भाई चेतन, जब ठक ठका करके कहीं आप लोगोंने कुछ नहीं किया, तो हमने टिकेट इसको देखर के जिताने का काम, और इनके पिता के गुल पे नहीं, इनके गुल पे, नौजवानों, रोड भाफ है, लंबा चलना देखर, टीम बनाना है, नौजवानों को हमने टिकेट दिया, नौजवान आए राजीती में, राजिती करें, सक्रात्मक राजिती करें, बिहार को अगे लेकर के जाएं, ठाकावा लोग नहीं चाहिए था हमको, लेकिन हमको पता है क्या-क्या मजबूरी है, ये कोई नई बात नहीं है, बहुत दिनों से पीडित है, और इस पीड़ा में ही कहीं भी रहे, हम इसके साथ है और निलम जी, जो आप महिला है, आपने जोडने लिया, हम स्वागत करते हैं शांती, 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 बस दो में, दो में करेंगे, निलम जी, निलम जी, आप महिला है हम आपके निल्डे का स्वागत करते हैं, बात बने ना बने बाद में हमको ज़रूर याद कीजिएगा और एक का मुख्मानती जी हमने फाइल कर दिया था, आगे भी बढ़ा दिया था, बिजय बाबू, देख लेंगे, देख लेंगे, देख लेंगे, देखते ही रह रहे हैं, अभी तक फ़लवा कर वाइबे नहीं के के विडिट में, तो जी विकाद दोगो का तो आशा दी दी का मान्देवला करवा दिजीग आशाय ममसा हम लोसो के सरकार में हम लोग सब का राई बना था जिस में जब लोग भी मिटिंग में थे सब लेफ्ट के पाटि़ सब जेता को आप बुलाएंगे इसमें आपका भी मिपनेशा आप नहीं मना कर रहे हैं आपका काम किया है उस पे आपने काम क्या मानदेव बढ़ाया हम लोग कभी सात रहा हमने भी बोला कि यह कर रहे हैं यह भी किजे यह भी किजे जो जितना मूँ था उतना हम कहते थे इज़त असम्मान से अपने मूँ से ज़ादा हम नहीं कहते थे तो हम तो एक चीज और सांती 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 अब हम कॉंट्लूट करेंगे बस अब आप लोगों की सरकार बनी हैं आप लोगों किस तो सरकार बनी हैं हम यही कहना चाहते हैं कि आपकी सरकार जो है हमारी मांग है कि ओल्ड पेंचन नीती को आप लोग जरूर लागू कराईएगा साम्राव जी इदर उदर सिधार जी को ना भेजा जाए सिधार जी का मत सुनिया या ओल्ड पेंचन नीती आप करवाईए क्रेडिट हम आपको देगे ओल्ड पेंचन और अब तो विजेंदा जी को जब भी देखते हैं तो हमको केंदर का योजिरा में कितना घटाटी कर दिया बिहार के लिए वही आनाता है केंदर का नहीं क्या हूँ क्या हूँ क्या हूँ जब के बोलो यह क्या वो क्या तो इसब ठीक है लेकिन आप क्या इस पे जाए मुक मंति जी तो आग भूला हो जाते थे केंदर का जितरा भी यंश था खांए अगर केंदर के नाम है तो भाव को इसको फैए फैल ठाओ। को लिए पट तो आप जरूर मुक मंति जी जो है केंदर जो पैसा दे हम पर पता है कि कहां दे रहा है बिहार को लेकिन कुछों देता है तो वो मोदी जी के पॉकेट का नहीं है बिहार के लोगों का है वो ज़रूर लीजेगा इसमें कोई नहीं आज इसको भी स्वास मंतरी बनाईएगा प्रते अम्रीजी से पूछ लीजेगा एको काड़ बनता ना जिसका मोदी जी परचार करते है बिहार का भी वैसे ही हो ज़र आपनों को लाएं कि जो मजदूर बहार रहेंगे उनका पांच लाग तक का जो है तुरान अब क्या होता है पहले रिवर्श होता था इलाज करा लो तो पैसा पना दो फिर बाद में पैसा भंजाते रो इसमें क्या पहले ही पैसा इमिडेटली जो है मिल जाएगा इस सब काम करा दीजे बाकि डबल इंजन की सरकार हो गई है आप लोगों की तो हमको पूरा विश्वास है कि प्रधार मतीजी साप मिले होंगे तो आपने विशेष पैकेज की मांग की होगी लेकिन विशेष पैकेज नाम देकर के अंदर गुबारा नहीं होना चाहिए और कब से कम विशेष राज का तो दर्जा दे दे कि अधेक्ष मौदे हम सभी अपने महागरबंधन के साथियों को तह दिल से धन्यवाद देते हैं कि इस लडाई में आप लोगों ने हम लोगों का साथ देने का काम किया है और आप सब लोगों को हमारी तरब से बहुत-बहुत शुपकामना है मुक्तमत्री जी स्वस्त रहिए कभी कोई बात होगा वी अगर कोई बात हो काम हाजिर है उसके कोई चिंता की बात नहीं है लेकिन इसाब काम जरूर की बहुत-बहुत धन्यवाद करें